ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे।
आज इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही अनोखे आजमाए हुए शत्रु विनाशक तंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ, जिसका प्रयोग करके साधक अपने शत्रु या उसके बारे में बुरा सोचने वाले लोगों को, यानी कि गुप्त शत्रुओं को अपने जीवन में से निकाल भगा सकता है। यानी कि ऐसे लोग उसके ज़िंदगी से हट जाते हैं और उनके ओर से होने वाली परेशानियाँ बंद हो जाती है। यह एक बिना यंत्र, मंत्र या पूजा विधि का तांत्रिक शत्रु उच्चाटन उपाय है, जो इस कलयुग के दौर में बहुत ही सटीक तरीके से काम करता है और दुष्ट लोगों को साधक के जीवन में से बहुत ही शीघ्र उखाड़ फेंकता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। साधक इस प्रयोग को किसी भी दिन कर सकता है और जैसे कि मैंने आपको बताया है, इस प्रयोग को करने के लिए किसी भी प्रकार की पूजा विधि करने की आवश्यकता नहीं है। साधक को सफ़ेद रंग के कागज़ का टुकड़ा लेना है और एक छोटे से कटोरे में नींबू का रस लेना है और फिर एक कौवे के पंख के नुकीले बाजू से उस कागज़ के टुकड़े पर आगे बताए हुए तीन अक्षर लिखने हैं और फिर उसके बाद उस कागज़ के टुकड़े को अपने जेब में या बटुए में रखना है। इस सरल विधि से साधक के शत्रु, गुप्त शत्रु, प्रतिद्वंद्वी या उसके बारे में बुरा सोचने वाले लोग उसके जीवन में से हट जाते हैं। इस शत्रुनाशक उपाय के बारे में हमने हमारे साइट पर 2012 में पहली बार जानकारी दी थी और हमारे कई वाचकों ने इसका प्रयोग किया है। उस अंग्रेजी आर्टिकल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस प्रयोग को अगर पूरे आत्मविश्वास के साथ और तीव्रता के साथ किया जाएगा तो यह शत प्रतिशत काम करता है, क्योंकि यह प्रयोग द्वारा साधक के मन में से निकलने वाली रक्षात्मक ऊर्जा उस लक्षित व्यक्ति के आभा को भेद कर उसे साधक के ज़िंदगी में से दूर भगा देती है।
अब मैं आपको यह यंत्र कैसे बनाना है वह बताने जा रही हूँ। नमूने के तौर पर मैंने सफ़ेद रंग के कागज़ पर काले रंग के स्याही के पेन से यह यंत्र बनाया है, लेकिन आपको सफ़ेद रंग के कागज़ पर नींबू के रस से और कौवे के पंख के नुकीले बाजू से यह यंत्र बनाना है। यह देखिए, पहले मैंने एक स्क्वायर निकाला है और स्क्वायर के चारों बाजू मैंने र, ब, ह लिखा है। जैसा मैंने लिखा है उसी तरह से आपको लिखना है और बीच में शत्रु का नाम लिखना है। अगर आपके एक से ज़्यादा शत्रु हो तो आप वहाँ पर सर्वशत्रु इस तरह से लिख सकते हो। अगर आपको आपके शत्रु का नाम मालूम नहीं है तो आप गुप्त शत्रु इस तरह से लिख सकते हो। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।